Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका अगला क्वेश्चन। हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चन Chemistry का, ठीक है, Chemistry के short answer question, short answer type question. तो इसमें हमने एक से लेकर सेवन तक आपके शॉर्ट आंसर क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया, जिसमें आपका फर्स्ट यूनिट, ठीक है, जिसमें आपका यूनिट जो है फर्स्ट चल रहा है। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ की, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। अगर इससे पहले आपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन नहीं देखे तो पहले उनको देख लीजिए, जिनमें आपको एक यूनिट से लेकर आठ यूनिट तक, ठीक है, फर्स्ट टू एट यूनिट तक के सभी आपको long long answer type question जो है मिल जाएंगे। सभी के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्या पूछ रहा है, कह रहा है डाइसैकेराइड को उदाहरण सहित समझाइए। डाइसैकेराइड क्या होते हैं ये आपने बताना है, एग्जाम्पल देना है इसका एक, ठीक है, explain disaccharide with suitable exam. दूसरा आपसे पूछ रहा है कि सुक्रोज की संरचना की विवेचना कीजिए, सुक्रोज की संरचना की विवेचना कीजिए, ठीक है, यानी कि डिस्कस करना है हमें किसके बारे में, सुक्रोज के स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। तो ये दो आप आज के क्वेश्चन है। आ आपका डाइसैकेराइड को उदाहरण सहित समझाना है और बा में आपसे पूछा है सुक्रोज की संरचना की विवेचना करना है या डिस्कस करना है हमें स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज के में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपका डाइसैकेराइड, ठीक है, डाइसैकेराइड आ आपका आंसर है डाइसैकेराइड, ठीक है, डाइसैकेराइड। तो ये क्या होते हैं, ये बे हाइड्रोकार्बन होते हैं। क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन, ठीक है। क्या होते हैं, डाइसैकेराइड आपके बे हाइड्रोकार्बन होते हैं, जिनके जल अपघटन पर मोनोसैकेराइड के दो अणु प्राप्त होते हैं, ठीक है। डाइसैकेराइड वे अणु होते हैं जिनका अगर आप जल अपघटन कर दोगे या उनका जल के साथ रिएक्शन कर दोगे तो आपको क्या मिलेंगे, दो मोनोसैकेराइड के अणु प्राप्त होंगे, ठीक है। जैसे आपका सुक्रोज हो गया, माल्टोज हो गया, ये आपके क्या है, ये आपके डाइसैकेराइड हैं, डाइसैकेराइड हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ले लिया सुक्रोज, क्या ले लिया है, सुक्रोज। ये कहा है कि जो आपके बेकार्बनिक बे हाइड्रोकार्बन जिनका जल अपघटन करने पर क्या मिल जाए आपको, मोनोसैकेराइड के दो अणु मिल जाए, ठीक है, एक ही डाइसैकेराइड से। तो ये क्या है, हमने ले लिया भाई डाइसैकेराइड आपका क्या है, सुक्रोज। इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ में करवा दी, जल अपघटन करवा दिया इसका, ठीक है, जल के साथ में रिएक्शन मीन जल अपघटन। तो हमें क्या मिल जाएगा आपको, एक ग्लूकोज मिलेगा और दूसरा क्या मिलेगा, फ्रक्टोज, ठीक है। ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये दोनों क्या है आपके मोनोसैकेराइड है। क्या है आपके मोनोसैकेराइड डाइसैकेराइड्स, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका डाइसैकेराइड। जल अपघटन करने पर हमें दो अणु मिल गए किसके, मोनोसैकेराइड के, ठीक है। तो ये हो गया आपका डाइसैकेराइड। डाइसैकेराइड में बस आपको इतना ही लिखना है, ठीक है, अभी पढ़ा था। अब हम बात करते हैं बा, जिसमें पूछा गया सुक्रोज की संरचना, ठीक है, क्या सुक्रोज की संरचना के बारे में हमें डिस्कस करना है। तो चलिए हम बात करते हैं सुक्रोज की संरचना, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज, ये इसी को हमने डिस्कस करना है। नंबर एक कह रहा है सुक्रोज तनु अम्लों के साथ जल अपघटित होकर, क्या तनु अम्लों के साथ जल अपघटित होकर एक अणु डी फ्रक्टोज का तथा एक अणु आपका डी ग्लूकोज का बनाता है। किसका बनाता है, एक अणु आपका डी फ्रक्टोज होगा, दूसरा क्या होगा, डी ग्लूकोज होगा। कब, जब हम सुक्रोज को किसके साथ आ, क्या करेंगे, जल अपघटन करेंगे, ठीक है, किसके उपस्थिति में, अम्लों की उपस्थिति में, ठीक है, तनु अम्लों की उपस्थिति में, तो आपको क्या मिलेगा, एक अणु आपको डी फ्रक्टोज मिलेगा, दूसरा अणु क्या मिलेगा आपको, डी ग्लूकोज मिलेगा, ठीक है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, ये क्या है आपका सुक्रोज है, क्या है, सुक्रोज। अब तनु अम्लों के साथ क्या कर दो, इसका जल अपघटन कर दो। यहाँ पर कोई आप एक तनु अम्ल ले लो, ठीक है, जल अपघटन कर पर क्या मिलेगा आपको, एक डी ग्लूकोज मिल जाएगा, दूसरा क्या मिल जाएगा आपका डी फ्रक्टोज, ठीक है। तो जैसे ऊपर पढ़ा था हमने, क्या पढ़ा था, बे हाइड्रोकार्बन, ठीक है, जिनसे हमें क्या मिले, जल अपघटन करने पर हमें दो मोनोसैकेराइड के अणु प्राप्त हो जाएं। तो भैया आपका ये भी क्या है, आपका डाइसैकेराइड है, जिसका जल अपघटन किसकी उपस्थिति में, तनु अम्ल की उपस्थिति में करने पर हमें दो मोनोसैकेराइड मिलते हैं। पहला क्या मिलता है हमें, डी ग्लूकोज, दूसरा क्या मिलता है, डी फ्रक्टोज मिलता है, ठीक है, क्या मिलता है, डी फ्रक्टोज। पहला पॉइंट आपका क्लियर होता है। कह रहा है इससे यह पता चलता है, प्रदर्शित करता है कि सुक्रोज ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज का एनहाइड्राइड है, यानी कि जो आपका सुक्रोज है वो ग्लूकोज और फ्रक्टोज का क्या है, एनहाइड्राइड है, ठीक है, ये सब क्रिया से हमें पता चलता है। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो कह रहा है सुक्रोज फेलिंग विलयन को अपचयित नहीं करता है, ठीक है, फेलिंग विलयन को अपचयित नहीं करता है तथा ऑक्सिम अथवा ओसाजोन नहीं बनाता है। इसमें ना तो आपका ऑक्सिम बनता है, ठीक है, और ना ही आपका ओसाजोन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, किससे, सुक्रोज से। इससे यह पता चलता है कि सुक्रोज में ना तो ग्लूकोज का एल्डिहाइडिक समूह तथा ना ही फ्रक्टोज का कीटोन समूह मुक्त होता है। क्या होता है भाई, सुक्रोज में ना तो ग्लूकोज का एल्डिहाइडिक समूह, कौन सा, ग्लूकोज में जो सी एच ओ समूह पाया जाता है वो, ठीक है, ग्लूकोज में आपका क्या होता है, सबसे ऊपर लगा रहता है आपका एच और ओ, ठीक है, यानी कि सी एच ओ ग्रुप, ठीक है, और आपका फ्रक्टोज का कीटो ग्रुप, फ्रक्टोज में क्या होता है, सेकंड वाले कार्बन पे इस तरह से आपका कीटो ग्रुप लगा रहता है, तो कह रहा है ये समूह मुक्त, ठीक है।
कीटो समूह मुक्त नहीं होते हैं, तथा ये दोनों सरल शर्करा इन दोनों समूहों पर एक दूसरे के साथ श्रृंखलित होती हैं। क्या होता है? अब ये दोनों श्रृंखला ठीक है, कौन कौन सी आपकी? ग्लूकोज और फ्रक्टोज। क्या होते हैं? ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये दोनों सरल शर्करा इन दोनों समूहों पर एक दूसरे के साथ श्रृंखलित रहती हैं। कौन कौन से समूह पर? किसकी बात कर रहा है यहाँ पर? कह रहा है ये क्या होता है आपका एच डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, ये फर्स्ट कार्बन पे होता है, ये दूसरा कार्बन हो गया। और दूसरा अगर हम बात करें किसकी? फ्रक्टोज। फ्रक्टोज पे क्या होता है? कीटो समूह। इस पे क्या होगा आपका जो दूसरा वाला कार्बन होगा, इस पे आपका ओ लगा होगा, ठीक है, बाकी आपका क्या होगा? सी एच टू ओ एच। तो इन्हीं दोनों मतलब पहला और दूसरा, ठीक है, इन कार्बन के बीच में क्या रहते हैं ये शर्कराएं इन दोनों समूहों पर क्या रहते हैं, एक दूसरे के साथ श्रृंखलित रहते हैं। तो इन्हीं दोनों के साथ में ये कुछ इस तरह से एक श्रृंखला बना रहते हैं और एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका पॉइंट दो यहाँ पर जो है क्लियर होता है। अब हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, ठीक है, कौन सा पॉइंट आपका थर्ड आपसे कह रहा है कि पूर्ण मेथिलीकरण करने पर सुक्रोज ऑक्टोमेथिल व्युत्पन्न बना व्युत्पन्न बनाता है। कब? जब हम पूर्ण मेथिलीकरण कर दें किसका? सुक्रोज का, तो हमें क्या मिलता है? ऑक्टोमेथिल व्युत्पन्न मिलेगा। क्या मिलेगा? ऑक्टोमिथाइल, ऑक्टोमिथाइल डेरिवेटिव मिलेगा आपको, ठीक है। कह रहा है जिसका जल अपघटन करने पर, जिसका अब जो आपको ऑक्टोमिथाइल डेरिवेटिव मिला है, ठीक है, व्युत्पन्न मिला है, इसका हमने क्या कर दिया? जल अपघटन कर दिया, तो क्या मिलेगा? Two three four six tetramethyl glucose. क्या मिलेगा? Two three four six tetramethyl, यानी कि चार जो है सी एच थ्री ग्रुप इन पे लगे रहेंगे। कितने लगे रहेंगे भाई? चार सी एच थ्री ग्रुप जो है लगे रहेंगे, ठीक है। अब हो जाएगा ये टेट्रा मैथिल, ठीक है, वन टू थ्री फोर। और क्या मिलता है? One three four six tetramethyl fructose, ठीक है। तो दो चीजें मिलेंगी आपको पूरी तरह से जब आप इनका क्या करोगे, मेथिलीकरण करोगे तो। अब जो आपका डेरिवेटिव मिलेगा मेथी मेथिलीकरण करने पर सुक्रोज का, वो क्या मिलेगा? उसका आपने क्या कर देना है, उसका दोबारा से आपने जल अपघटन कर देना, तो क्या मिलेगा? Two three four six tetra tetramethyl glucose, और एक मिलेगा वन थ्री फोर सिक्स। अब ये याद रखना है कि जो पहली वाली पोजीशन है इसमें, इसमें क्या है आपका ग्लूकोज में क्या होगा? टू थ्री, ठीक है, और इसमें क्या होगा आपका वन थ्री, ठीक है, केवल यही याद रखना है। यहाँ पर कौन सा होगा? ग्लूकोज वाले में दूसरे पोजीशन पर लगा होगा सी एच थ्री, और यहाँ पर क्या होगा? फर्स्ट पोजीशन पर होगा, यहाँ दूसरे पोजीशन पर नहीं होगा आपका, यहाँ फर्स्ट पोजीशन पर नहीं होगा, ठीक है, ग्लूकोज वाले में। और फ्रक्टोज में क्या होगा? वन पे होगा, थ्री पे, फोर पे, सिक्स पे, बाकी सेम है। टेट्रामिथिल फ्रक्टोज जो है आपका प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये दो चीजें जो है आपको मिल जाती हैं। तो ये क्या आ गया आपका? सुक्रोज आ गया। क्या है आपका? सुक्रोज है, ठीक है।
मैथिलीकरण कर दिया। क्या कर दिया भाई? मैथिलीकरण करने पर क्या मिलता है आपको? Octa oxy methyl methyl sucrose. क्या मिलता है? ऑक्टा ऑक्टा मिथाइल, ठीक है, ये व्युत्पन्न होता है, ठीक है, ऑक्टा मिथाइल सुक्रोज, ठीक। इसके बाद क्या कर दिया इसका? डाइल्यूट HCl के साथ में, किसके साथ में? डाइल्यूट HCl के साथ में इसका क्या कर दिया? हाइड्रोलिसिस। क्या कर दिया भाई? हाइड्रोलिसिस कर दिया, यानी कि H2O जो है आपका यहाँ से बाहर निकाल दिया गया। तो कब H2O जो है कैसे निकलेगा? ये फर्स्ट कार्बन है जिसपे आपका क्या होता है? CH2OH होता है। क्या होता है? CH2OH होता है, ठीक है, ग्लूकोज में CH2OH, यानी कि ये क्या होगा आपका CH2OH होता है, और यहाँ पर क्या होता है आपका OH होता है। तो यहाँ का एक हाइड्रोजन, ठीक है, और इसका आपका OH, ठीक है, एक हाइड्रोजन और OH, यहाँ से क्या हो जाएगा आपका H2O जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? H2O आपका यहाँ से बाहर निकल जाएगा और क्या बन जाएगा इसमें फर्स्ट और फिफ्थ कार्बन के बीच में जो है आपकी एक रिंग बन जाएगी, ठीक। इसी तरह से यहाँ पर इसका जो सेकंड कार्बन है कौन सा है? फर्स्ट कार्बन क्या आपका CH2OCH3, ठीक है। तो इसका जो सेकंड कार्बन है, ठीक है, सेकंड कार्बन है, इस पे क्या लगा रहा होगा? एक हाइड्रोजन होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है आपका H2 होता है, ठीक है। जब इसका आप हाइड्रोलाइसिस करोगे तो क्या हो जाएगा आपका एक हाइड्रोजन यहाँ से और एक यहाँ पर जो क्या था आपका OH था, ठीक है, यहाँ से यहाँ से क्या निकल जाएगा आपका जल जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा और क्या बन जाएगा आपका, ये बनेगा two three four six tetra oxy methyl D glucose two. एक दूसरे कार्बन पे मिथाइल लगा हुआ है, तीसरे पे लगा हुआ है, चौथे पे लगा हुआ है और आपका छठे पे लगा हुआ है, तो हो जाएगा two three four six tetra methyl D glucose. और अगर हम बात करें फ्रक्टोज की तो यहाँ पर कहाँ लगा हुआ है? पहले कार्बन पे लगा हुआ है, तीसरे पे लगा हुआ है, चौथे पे लगा हुआ है और छठवें पे, तो क्या हो जाएगा one three four six tetra oxy methyl D fructose. क्या हो जाएगा? टेट्रा ऑक्सी मिथाइल डी फ्रक्टोज। तो ये दोनों जो है आपको मिल जाएंगे, ठीक है। कह रहा अतः ग्लूकोज इकाई में छह सदस्यीय, क्या छह सदस्यीय रिंग उपस्थित है किसमें? ग्लूकोज की अगर हम बात करें तो इसमें छह सदस्यीय रिंग कैसी है? उपस्थित है। कह रहा है जो आपका डेल्टा ऑक्साइड बनाता है। तो यहाँ अगर हम इसकी बात करें छह सदस्य की, छह छह सदस्यीय रिंग और आपका क्या है? डेल्टा ऑक्साइड, ठीक है। तो पहला कार्बन, ठीक है, जिस कार्बन पे आपका फंक्शनल ग्रुप लगा होता है, क्या लगा होता है? फंक्शनल ग्रुप लगा होता है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप, उस कार्बन के बगल वाला कार्बन आपका अल्फा कार्बन कहलाता है। तो मान लो ये क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप, ये अल्फा हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बीटा, और ये क्या हो जाएगा आपका गामा, ये क्या हो जाएगा आपका डेल्टा, ठीक है। तो ये जो डेल्टा कार्बन के साथ में ये ऑक्सीजन रिंग बना रहा है, ठीक है, इसी को कहा है डेल्टा ऑक्साइड। क्या कह दिया है? डेल्टा ऑक्साइड, ठीक है। और छह सदस्यीय रिंग, यानी कि इसमें कितने सदस्य होंगे? सदस्य इसमें आपके होंगे छह सभी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक आपका क्या है, एक कार्बन ये है, दूसरा कार्बन ये, थर्ड कार्बन ये, fourth and fifth and six क्या है आपका ऑक्सीजन। मतलब ये छह सदस्य मिलके क्या कर रहे हैं, एक ऑक्सीजन बना, एक, एक रिंग बना रहे हैं, ठीक है। तो छह सदस्यीय रिंग इसमें जो है आपकी प्रेजेंट हो जाएगी। कह रहा है किंतु फ्रक्टोज, अब क्या है फ्रक्टोज की अगर हम बात करें तो कह रहा है फ्रक्टोज इकाई में पाँच सदस्यीय रिंग और डेल्टा ऑक्साइड रिंग उपस्थित होती है। इसमें पाँच सदस्यीय रिंग होगी और क्या होगा, जो आपका ऑक्साइड ऑक्साइड रिंग बनेगी वो कहाँ बनेगी आपकी डेल्टा कार्बन पे, ठीक है। तो ये सदस्य कितने हो जाएँगे इसका भाई, एक ये हो जाएगा कार्बन, दूसरा ये कार्बन, तीसरा, चौथा और ये पाँच। तो इस तरह से इसमें जो है पाँच सदस्य आपके क्या है मिल जाएँगे, पाँच मेंबर जो है आपके डी फ्रक्टोज में प्रेजेंट रहेंगे या पाँच मेंबर रिंग इसमें पाई जाएगी। और दूसरे होगा क्या, जो ऑक्सी ये रिंग है ये कौन से ऊपर होगी, डेल्टा कार्बन पे होगी, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप आपका लगा हुआ है इस वाले कार्बन पे, तो क्या हो जाएगा अल्फा बीटा गामा और डेल्टा, ठीक है। ये आपका C H two O H लगा हुआ है, ठीक है, फर्स्ट वाले कार्बन पे। तो दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, alpha beta, alpha beta gamma delta, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका डेल्टा ऑक्साइड जो है रिंग उपस्थित होती है। कह रहा दोनों शर्कराएँ OH समूह के स्थान पर अवश्य श्रृंखलित है, जो कि जल अपघटन के पश्चात प्रतीत होता है। क्या कह रहा है कि दो, जो आपकी दोनों श्रृंखलाएँ हैं ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये कहाँ पर श्रृंखलित होती हैं, OH समूह पर। कहाँ, OH समूह के स्थान पर श्रृंखलित होती हैं। ये कब पता चलता है, जब इसका जल अपघटन करते हैं तब ये जो है पता चलता है। कह रहा अतः डी ग्लूकोज तथा आपका डी फ्रक्टोज इकाइयों के विन्यास को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, जब इनका कॉन्फ़िगरेशन देखा गया, विन्यास को ध्यान में रखा गया, तो सुक्रोज की संरचनाओं को निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कह रहा है डी ग्लूकोज तथा डी आपका फ्रक्टोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज इकाइयों के विन्यास को ध्यान में रखते हुए सुक्रोज की संरचना को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है। तो किस तरह से लिखा जा सकता है, याद क्या रखना है आपको, क्या ध्यान रखना है, डी ग्लूकोज तथा डी फ्रक्टोज इकाइयों के विन्यास को ध्यान में रखना है। ये क्या हो जाएगा आपका ग्लूकोज इकाई, ये क्या हो जाएगा आपका फ्रक्टोज इकाई, ठीक है। तो पहले बता दिया था कि फर्स्ट कार्बन और सेकंड कार्बन, ठीक है, फर्स्ट कार्बन से लगा आपका सी एच ओ एच और सेकंड कार्बन से लगा हुआ आपका कीटो ग्रुप, तो यही दोनों क्या होते हैं आपस में एक दूसरे से लिंक रहते हैं, ठीक है। ये आपका क्या फर्स्ट कार्बन और फ्रक्टोज का क्या होता है सेकंड कार्बन, कौन सा सेकंड कार्बन, ठीक है। तो सेकंड कार्बन पे आपका क्या पाया जाता है सी डबल ओ, ठीक है। फ्रक्टोज के फर्स्ट कार्बन पे क्या होता है आपका सी एच टू ओ एच होता है, सेकंड कार्बन पे क्या होता है डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तो फ्रक्टोज पे क्या होता है कार्बन डबल सेकंड वाले कार्बन पे कीटो ग्रुप लगा रहता है, जबकि ग्लूकोज के फर्स्ट वाले कार्बन पे आपका क्या लगा रहता है एल्डिहाइड ग्रुप लगा रहता है, ठीक है। यहाँ से क्या कर दिया इनका जल अपघटन कर दिया, क्या कर दिया भाई जल अपघटन कर दिया। जल अपघटन करने पर क्या मिला, जल अपघटन करने पर आपको क्या मिल गया भाई, एक पूरा ये श्रृंखला मिल गई, ठीक है। क्या मिल गया, पूरा एक मॉलिक्यूल मिल गया, ठीक है, जिसे कहते हैं फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला। क्या कहते हैं, फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला कहते हैं, ठीक है। फर्स्ट कार्बन और फ्रक्टोज का आपका सेकंड कार्बन, ये दोनों आपके पहले और दूसरे कार्बन से जो है जुड़े रहते हैं, ठीक है। सुक्रोज के जल अपघटन की काइनेटिक्स तथा प्रकाशित घूर्णन द्वारा यह प्रबल तथ्य ज्ञात होता है कि क्या किया जाएगा कि सुक्रोज के जल अपघटन की, ठीक है, जो आपका सुक्रोज का जल अपघटन करने पर हमें क्या मिला है, काइनेटिक्स तथा प्रकाशित घूर्णन, ठीक है, द्वारा यह प्रबल तथ्य ज्ञात होता है कि, कि आपका जो सुक्रोज डी ग्लूकोसाइड तथा बीटा डी ग्लूकोसाइड फ्रक्टोसाइड है, क्या है, सुक्रोज अल्फा डी ग्लूकोसाइड तथा बीटा डी फ्रक्टोसाइड है। क्या है, जो सुक्रोज है वो अल्फा डी ग्लूकोसाइड और बीटा डी ग्लूकोसाइड है, ठीक है। ये पता चला आपका प्रकाशित घूर्णन या काइनेटिक्स द्वारा। सुक्रोज की दोनों ही संरचनाएं तथा विन्यास अग्र सूत्र द्वारा स्पष्ट हैं। किसकी, सुक्रोज की जो है दोनों संरचनाएं कुछ इस तरह से जो है प्रदर्शित है। Beta D fructofuranose, beta D fructofuranose, और ये क्या हो जाएगा आपका beta D fructopyranose, beta D fructopyranose. तो यहाँ पर अगर हम बात करें बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज की, तो इसमें क्या होगा आपका, एक आपका होगा ग्लूकोज, दूसरा होगा आपका, एक क्या होगा आपका ग्लूकोज और एक क्या होगा आपका फ्रक्टोज, ठीक है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो इसमें अगर हम बात करें, ठीक है, second first carbon, second carbon, third carbon, आपका फोर्थ कार्बन, फिफ्थ और सिक्स कार्बन। तो यहाँ पर आपका सेकंड कार्बन पे क्या लगा हुआ, OH। यहाँ देख लो फर्स्ट कार्बन और सेकंड कार्बन, इस पे भी आपका क्या लगा हुआ है, OH लगा हुआ है, ठीक है। तो इन दोनों को, ठीक है, बीटा फ्रक्टोफ्यूरेनोज, ठीक है, ये क्या है आपका बीटा फ्रक्टोफ्यूरेनोज, इसका क्या कर दिया, जल अपघटन कर दिया, ठीक है। यहाँ से आपका OH और यहाँ से क्या आपका H, ये दोनों आपका H2 निकल जाएगा और इनके बीच में क्या हो जाएगी आपकी एक बॉन्डिंग हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो है आपका बॉन्ड बन गया, ठीक है, इन दोनों के बीच में। बाकी आपका सेम ज्यों का त्यों लिखा रहेगा, ठीक है, क्या रहेगा, सेम ज्यों का त्यों। ये जो इकाई है आपकी ये किसकी हो जाएगी, ग्लूकोज, ग्लूकोज यूनिट। ये जो यूनिट है आपकी, ये आपकी हो जाएगी फ्रक्टोज यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पर आपके ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों यूनिट को क्या कहते हैं, अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरेनेज, क्या कहते हैं, अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज। और ये जो दोनों यूनिट जब आपके आपस में मिल जाएंगे, ग्लूकोज और फ्रक्टो यूनिट, इनको कहते हैं बीटा डी फ्रक्टोपायरेनोज। क्या कहते हैं, बीटा डी, बीटा डी फ्रक्टोपायरेनोज के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट।
कह रहा है सुक्रोज के जल अपघटन से उत्पन्न अल्फा बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज और दूसरा क्या होगा, बीटा डी फ्रक्टोपायरेनोज में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। क्या करेंगे, जब आपने सुक्रोज का जल अपघटन कर दिया, क्या कर दिया भाई, सुक्रोज का जल अपघटन, ठीक है, यानी कि हाइड्रोलिसिस कर दिया, माइनस एच टू ओ बाहर निकाल दिया, तो आपका क्या उत्पन्न होगा, बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज मिल जाएगा आपको, एक क्या मिल जाएगा आपको, बीटा डी फ्रक्टोपायरेनोज, ये दोनों चीजें जो हैं आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा आज का हमारा क्वेश्चन, जिसमें पूछ रहा था कि डाइसैकेराइड क्या होता है, सुक्रोज की संरचना को आपको समझाना था, ठीक है। तो इस तरह से ये आज का क्वेश्चन कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.